नमस्कार आपके साथ मैं हूँ प्रितीश श्रेवास्ता और स्वागता आपका स्टेट बुलेटिन में रुप करेंगे खबरों की और खबर चतिसकर से चतिसकर की राजधानी राइपूर के साइन्स कॉलेज मैदान में 5 और 6 अक्टूबर को सैने प्रदर्शनी का आयोजन किया जा रहा है उन्होंने कहा कि हमारी युवाओं के साथ सभी प्रदर्शनी के लिए भारतिय सेना के शौरे प्राकर्म शमता और ताकत से परीचित होने का ये बड़ा ही महत्वपून आसर होगा सैने प्रदर्शनी में युधक टैंक T90 सहीत बहुत से ऐसे आधुनिक और उन्नत सैने उपकरनों को प्रदर्शित किया जाएगा जिसका उप्योग करके हमारे सेना ने दुश्मनों पर विजय प्राप्त की है इस प्रदर्शनी में हमारे जाबाज सैनिक पैरा जंपिंग, खूकरी डान्स, डेर डविल, मोटर साइकल, राइडिंग और घुड सवारी का भी प्रदर्शन करेंगे मुक्यमंत्री साइने सभी से अपिल करते वे कहा कि आप सभी इस कारे करम का हिस्सा बने, भारतिय सेना के आनबान शान से करीब से परीचित हो, और अपने सैनिकों का होसला और बुलंद करें, उन्होंने कहा कि आप सभी अपने परिवार के साथ इस प्रदर्शनी के करने की प्रेड न मिले। साथी खिलाडियों को बहतर सुविधा प्रदान करने के लिए हर संभव प्रयास करेंगी, प्रदेश में खेल प्रतिभाव की कोई कमी नहीं है, राचे में खेलों के प्रचार प्रसार के साथ साथ अधू, सनरचना के विकास और खिलाडियों के हित में हमारी सरकार द्वार भगेल की अध्यक्षता में महानदी भवन में आगामी खरीफ विपनन वर्ष दोहजार चौबिस से दोहजार पचेस में समर्थन मुले पर धान खरी दी और कस्टम मिलिंग की नीती की समिक्षा कर सुझाव देनी के लिए गठित मंत्री मंदलिये उपसमिती की बैठक संप और राजसो और आपता प्रबंधन मंत्री टंक राम वर्मा शामिल हुए खादे मंत्री दयाल दास बखेल की अध्यक्षता में हुई बैठक में चालू खरीफ विपनन वर्ष में 160 लाग मिट्रिक धान खरीदने का अनुमान रखा गया है इस साल दिपावली का पर्व और राज्य स्थापना दिवस राज उत्सव को ध्यान में रखते हुए धान खरीदी 15 नवंबर से शुरू किये जाने के संबंद में भी चर्चा की गई लेकिन राज्य मंत्री पर इशत की बैठक में ही इस आश्यका अंतिम निर्ने लिया जाएगा साथी आपको बता दे कि प पारजन केंद्रों को एलेक्ट्रोनिक वेटिंग मशीन की वेवस्था करने को भी कहा गया है 36 कर में बढ़ते अपराद और नशा खोरी के विरोध में कॉंग्रिस पार्टी बलौदा बाजार की गिरोध पूरी से राइपूर तक की 125 किलोमेटर की पधियात्रा तो कर रही है दूसरी और प्रदेश अध्यक्ष दीपक बैज के नितर्तु में राजधानी राइपूर के कॉंग्रिस नेता पूर्विधायक विकास उपध्याय भी कंधे से कंधा मिलाकर दीपक बैज का साथ दे रहे है नुकर नाटकों के जर्ये जंता के बीच में एक अनुखा प्रदर्शन कॉंग्रिस पार्टी कर रही है सभी सार्वजनिक स्थालो चौक चौरा हो और वार्डो में इन नुकर नाटकों के जर्ये ये बताने के कोशिश की जा रही है कि 36 कड के सीने पर आपको बता दे कैसे वार अपराधी कर रहे हैं वुर्फ संसदीय सचीव और कॉंग्रेस के युवा ने ताविकास उपध्याय ने प्रदर्शन के बाद कहा कि आप महीने की भारतिय जंता पार्टी की डबल इंजन के सरकार से 36 कड अपराध गड़ बन कर रह गया है हर दिन बरतकार लूट टकैती हत्या और यह सब आम बात हो गई है आज कानून विवस्था नाम की चीज 36 कड में नहीं है अपराधियों के होसले बुलंद हैं सरकार को नीन से जगाने के लिए और जंता को जागरूप करने के लिए हम नुकर नाटकों के जरिये जंता को ये बताने की कोशिश कर रहे हैं और जंता ये सब कुछ जानती भी है अपराध आज साथवे आस्मान पर है नशे के गिरफ्त में छोटे छोटे बच्चे आ चुके हैं ये प्रदर्शन हम राइपूर राजधानी के सभी सावजनिक स्थलो पर मोहले में कर रहे हैं 36 गर प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्र दीपक बैच के नितरतु में निकल रही कॉंग्रेस के 36 गर नया यात्रा चौथे दिन आरंग विधानसभा के बैसा से निकल कर धर सीवा विधानसभा में प्रविश कर गई यात्रा खरोरा माठ होते हुए रातरी विश्राम सारा गाउं था चौथे दिन यात्रा भैंसा से सारा गाउं तक कुल 24 किलो मिटर तक चली और आपको बता दे वैंसा से सारा गाउं तक यात्रा में ग्रामिनों और शेद्रवासियों ने मंच बना कर जगा जगा यात्रा का स्वाकत किया प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्ष दिपक बैच ने पत्रकारों से चर्चा करते हुए कहा कि यात्रा का चौथा दिन है इसके पहले तीन दिनों तक जनता ने भरपूर समर्थन दिया हमारे कारेकरताओं में भी यात्रा को लेकर अभूद पुर्व उत्सा देखने को मिल रहा है इस यात्रा का उदेश्य प्रदेश की विगड चुकी कानून में वस्थाओं को लेकर सरकार को जकाना है जनता के बीच बढ़ते अपरादों के कारण भय का महोल है महिलाएं बहने और सुरक्षित हैं किसी समाज का आदमी सुरक्षित नहीं है सरकार का ड्राइवर कौन है किसी को पता नहीं है सरकार के मंत्रियों में आपस में विरोधा भास है प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्ष पत्रकारों के सवालों का जवाब देती हुए उन्होंने कहा कि पुरवर्ती कॉंग्रेस की 5 साल सरकार थी जो किसानों, युवाओं, माता, बहनों और प्रदेश के हर वर्प के लिए काम किया E.D. IT.C.B.I. कॉंग्रेस सरकार को बदनाम करने का काम कर रही है 36 गड महासमुल जिले के पिथोरा ठाना छेत्र के ग्राम अलमी आपको बता दे, अलमीडा निवासी सप्ता भर से लापता खिलेशवर सा की संदिक्द मौत का मामला सामने आ रहा है प्राप जानकारी अनुसार अग्यात व्यक्तियों के द्वारा खिलेशवरी सा को मार कर गाउं के किसान पितामबर ध्रूव के खेत के मेड में दबा कर छुपाये गया था जिसके पैचान उनके परीजन द्वारा की गई जिसकी जानकारी पुलिस फॉरेंसिक टीम को मिलते ही मौके पर जाच में पुलिस जोट चुकी है महा समुन्च जेले के पिथोरा नगर में देर राद भालू घूमता हुआ दिखा जिससे लोग देखकर दैशत में आ गए प्राब जानकारी के अनुसार पिथोरा नगर के एक ग्राम लहरूत बयार रोट छेतर के आसपास काफी देर तक भालू को घूमता हुआ देखा गया शहर में लगतार भालू की आमच जारी है भालू शहर के गली महौले में आए दिन नज़र आ रहे हैं भोजन पानी की तालाश में भालू रिहायशी इलाके का रुख कर रहे हैं जिने रोग पाने में वन विभाग पूरी तरह नाकाम नज़र आ रही हैं वहीं लोगों को मॉर्णिंग वॉक में निकलने के लिए भी सावधानी बरतने की बात कही गई हैं है में आप अपने टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं किस तरीके से वहां पे भालू घूमते वे नज़र आ रहे हैं मौहले इलाके हर जगा भालू घूमते वे नज़र आ रहे है लोग अपने आपको आसुरक्षित मैहसूस कर हैं मॉर् exclusively को काफी दिक्कत हो रही है खबर मद्यप्रदेश से है डबरा में यात्री बस ने ट्रैक्टर ट्रॉली को पीछे से टक्कर मार दी जिससे ट्रॉली में बैठे 30 लोग खायल हो गए इसमें से पांच लोग गंभी रूप से घायल हैं सभी लोग बखेल समाज के बताई जा रही है जो सिम्रिया गाउंट स रिष्टेदारी में पटा का भूजन कर हत नूरा जा रहे थे और आपको बता दे एनेच की 108 एंबुलेंस में सभी घायलों को डबरा के सिविल अस्पताल लेकर पहुंचा तो वहीं गंभी लोगों का प्रथम उपचार कर दिया गया है इसके बाद उन्हें जिल अस्पताल रेफर कर दिया गया खबर बिहार से बिहार के मुखे मंतरी निदिश कुमार उतर प्रदेश के बाड़ प्रभाविट छेत्र का हाईवे सर्वे करने निकले हैं मुखे मंतरी निदिश कुमार नेपाल से निकलने वाली कोसी बागमती और गंडक नदियों के जलस्तर का वहीं आपको बता दे कि बिहार के गंडग, कोसी, बागमती, महानन्दा और अन्य नदियों में आई बाड से बिहार के 16 जिले प्रभावित हैं। जिलों के लगभग 9.9 जन संक्या बाड की चपेट में हैं। तूटे हैं। दरबंगा जिले के कीरतपूर प्रखंड के भूबोल गाउं में कोसी तटबंद तूट चुका है। सीतामडी जिलेक में 22 साल बाद बागमती अपनी रौधर रूप में आई है। उसके कारण सीतामडी के तीन जगों पर बांट तूट गए है। वहीं शिवहर में भी एक जगा बांट तूट किया है। चार स्थानों की तीन लाग की अबाधी बाढ़ से आपको बता दे नुकसान हुआ है। और उन्हें काफी ज़्यादा परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है। इसमें पहला स्थान बेलसंड के मदकॉल का है। बांट तूटने के बाद 10 पंचायतों के 30 गाउं में संकट का बादल छा गया। वहां सनी साधपूर में रविवार की शाम को तिलक ताजपूर और खरहुआ नुनौरा के मदे बांट तूटा है। जिसके बाद लोगों में अफरात तफ्री का माहुल कायम हो गया। होनी की संभावना है अधिकांश हिस्सों में मेग गर्जन के साथ व्रजपात और हवा की गती जोकों के साथ 30-40 किलोमेटर प्रति घंटे की रफतार से चल सकती है। बिहार के दर्भंगा में कोसी नदी पर बना बांट तूट गया। डिम राजीव रोशन ने बताया कि किरतपूर की आठ पंचायतों की लोगों को उचे स्थानों पर जाने के लिए कहा गया है। करीब आठ किलोमेटर की दूरी में पानी बह रहा है। गंश्यामपुर, घोड़ा, बोराम, कुशेश्वर स्थान और कीरतपूर परखंड इससे प्रभावित होंगे। जिला अधिकारी राजीव रोशन मौके पर अपनी टीम के साथ कैम्प कर रहे हैं और अधिकारी मौके पर पहुँचकर राहत कारियों में लगे हुए हैं। लोगों को एलर्ट किया जा रहा है, उचे स्थानों पर जाने की अपील की जा रही है, लोगों के बीच अपने आपको बच्चाने के लिए अफ्रात तफ्री का माहूल है। बांग देर रात बारा बचकर पैतालिस मिनट में तूटा है, लगभग एक लाग की अबादी प्रभावित है। समिक्षा बैटक कर उन्हें राज्य सरकार की मत्वपुन योजना को आमजन तक पहुचाने का निर्देश दिया। आमजन तक पहुचाया जाए। जिससे लाभारतियों और हित धारकों को समय से योजनाओं का लाव मिल सके। खबर सासाराम से है जहां डेरी मुफसिल थाना छेतर के जमुखार के पास से एक नर्तकी का शव बरामत हुआ। हत्या का रूप आदित्य सिंग नामक एक यूवक पर लगा है मामले में अब तक पुलिस की कोई कारवाई नहीं होने से आकरोशिक लोगों ने सासाराम के पोस्ट आफिस चौराहा को शव के साथ जाम कर दिया। आपको बता दें, बताया जा रहा है कि सासाराम के मुफसिल थाना छिद्र के विशामपूर की रहने वाली आरती को कल तेत्रिया के आदित्य सिंग नामक एक यूवक आईफून दिलाने के नाम पर अपने साथ ले गया था। लेकिन आज गंबे रिस्ति में वो सड़क किनारे पड़ी मिली, परीजन उसे अस्पताल ले गए, लेकिन डॉक्टर ने मृत घोर्शित कर दिया। ऐसे में अभी तक किसी थाना की पुलिस को जवाबते ही नहीं लेने पर, परीजन नराज होकर शव को लेकर पोस्ट आफ़िस चोराहा चले गए और सड़क को जाम कर दिया। जिसमें जहारकन के राजेपाल संदोष गंगवार, केंद्रिय महिला और बाल विकास मंत्री अनपूर्णा देवी शामिल हुई, साथवे रास्ट्रे पोशन मा के समापन समरों में राजेपाल और केंद्रिय मंत्री ने राच्छी से देश के 11,000 से अधिक सक्षम आंगनब केंद्रों का ओनलाइन उद्खाटन किया, डोरंडा अस्तित जैप शौरे सभागार में राश्ट्रे पोशन मा के समापन कारेकर में 12 राज्यों के ICDS कर्मी भी वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये जुडे, राश्ट्रे पोशन मा के समापन समरों में पोशन मा के दौरान युजित एक्टिविटी जैसे अनप्रशासन, गोद भराई, आउ तोड़े को पोशन चक्र से संबंदित लगूं फिल्म और सक्षम आंगनबाडी का उद्खाटन को पोशन दूर करने के रिए राज्यों द्वारा किये गए बैतर कारेकर की प्रस्तूती की गई, साथवे रास्ट्रे पोशन माँ 2024 के समापन समारों में आगनबाडी कतिवीधियों से संबंदित कई प्रदर्शनी भी लगाई गई, जिसका अतित्थियों ने उलू कन किया, पोशन बाटिका, वन स्टॉप सेंटर, महिला हेल्पलाइन, पोशन भी पढ़ाई भी, बाल सुरक्षा स अमर सामजिक सुरक्षा, पीवी टीजी, स्वम सहायता, समू समेत कई स्टॉल आकर्शन का केंदर रहे, सौसर पर राज्यपाल संतोष गंगवार ने कहा कि पोशन को दूर करने में आगनबाडी केंदरों की भूमिका एहम है, अब सक्षम आगनबाडी से पोशन भी पढ़ के 2047 तक विक्सित भारत के संकल्प को पूरा करने में महिला और बाल विकास विभाग की भूमिका हैम होगी, देश के 2 लाग से अधिक आगनबाडी केंदरों को सक्षम आगनबाडी बनाना है इलेक्टोरल बाइंट्स मामले में वित्यमंत्री निर्मला सीता रमान और भाजपा की रास्टे अधियक जेपी नडडा पर प्रात्मी की दर जोने पर जारकन की सत्ताधारी पार्टी जारकन मुक्ती मोचा मुकर है मामले में जामूमों के केंदरी महासचीव सुप्रियो भटाचारे ने प्रधान मंत्री नरिंद्र मोधीक से केंदरी वित्यमंत्री को ततकाल बर्खास्त करने और भाजपा अधियक जेपी नडडा को भी पद से हटाने की मांग की है राची में प्रेस वारता के माध्यम से जेम्म के केंदरी महासचीव सुप्रियो भटाचारे ने कहा कि आर्थिक अपराद की आरोपी वित्यमंत्री कैसे प्राथमी की दर्ज होने के 24 घंटे बाद भी पद पर बनी रह सकती है उन्होंने बीजेपी परतंच कस्तिवे कहा कि मामले के बाद सपस्ट हो गया कि बीजेपी का मतलब भरस्ट जनू की पार्टी है जारकर्ण मुक्ती मोचा के केंद्रे महासाचीफ सुप्रीमो भटाचारे ने कहा कि राची दोरे के दोरान भी निर्मला सीतरमन एडी के आरोपी और जेल से बेल पर छूटे विश्टू अगरवाल के साथ फाइव स्टार होटल में मुलकात किया था इतना ही नहीं तब एडी का फरारी एक आरोपी के साथ भी उनकी तस्वीर सावजनिक हुई थी सुप्रीमो आपको बता दे सुप्रीयो भटाचारे ने कहा कि सरकारे अजिंसियों का दुरुप्यों कर पैसे की उगाही कर उसे भाजपा के फंड में जमा किया गया है उन्हो पान यात्र की सफलता से घबरा गए है यही वज़ा है कि अब वो 2100 महीना देने वाली योजना और तीन चर्णों में अपने घुशना पत्र को जारी करने की बात कर रहे हैं यह उनकी घबराहट का परिचायक है सुप्रीयों भटाचारे ने कहा कि उन्हें तो कभी-कभी आ बात करते हैं जारकन कांग्रेस कैंपिंग कमीटी के चेर्मेन और पुर्फ केंद्रिय मंत्री सुपोध कान सहाई ने भरस्टचार के मुद्दो पर भारती जन्ता पार्टी पर बड़ा हमला बोला है पूर्फ केंद्रिय मंत्री ने कहा कि आज जारकन आकर भाजपा के नेत बांगलादेशी घुस्पेट की बात कर रही है उन्होंने सवालिया लहजे में कहा कि ये लोग कब कहा थे जब 18 सालों तक उनकी सरकार राज्जे में थी पूर्फ केद्रे मंतरी सुबोधकान सहाई ने कहा कि इलेक्टोरल बाइंट्स के मामले नरिंद्र मोदी और भाजपा क की जैनती यानि दो अक्टूबर तक विते मंतरी स्तीफा दे जारकन कॉंग्रेस चुनाओ कैंपें कमीटी के चेर्मेन सुबोधकान सहाई ने कहा कि हमारी महागडबंधन की सरकार ने इतने सारे काम किये हैं कि हमें कोई नकरात्मक प्रचार करने की जरूरत नहीं है वहीं क के बाद अब 1 अक्टूबर को जमशेदपूर में समाच के अलग-अलग वर्गों के साथ राए शुमारी की जाएगी बंदू तिर्की ने कहा है कि कॉंग्रेस मैनिफेस्टो कमीटी के रास्ट्रा देरक्षर टीयस सिंग देव भी राची आएंगे बंदू तिर्की ने ये गड़वा में सरकारी अधिवक्ता परीश कुमार तिवारी ने वहवार न्याले परीशर में कॉंफरेंस हॉल में आयोजित प्रेस कॉंफरेंस के दौरान कहा कि मुक्यमंत्री हैमत सुरेण ने अधिवक्ताओं की हित में एक एतिहासिक कारे किया है उन्होंने वहवार न्य अले गड़वा के तीन दिव्यंगत अधिवक्ताओं के परीजन को एड़ोकेट वेलफेर ट्रस्ट की ओर से सहायता राशी के रूप में अलग-अलग चेक प्रदान किये हैं जिसे अधिवक्ता संग के पदादिकारियों को सौपा किया इस सहार्णिय कारे के लिए मुख्यमं और इसे के साथ स्टेट बुलेटिन में फिलाल इतना ही नमस्कार